त्वरित अभीप्राय एक मानस एक नानकडी दिक्री साथे बगीचामा फरवा गयो हतो त्या बाब दिक्री ए खुब धिंगा मस्ती करी अचानक दिक्रीनु ध्यान सफर्जन वेच ता एक फेर्या पर पड़ियो लाल चटक औने चड़कता सफर्जन जोई ने दिक्रीना महमा पाणिया विगरू एने बाब सामे जोई ने सफर्जन वाड़ा फेर्या तरफ इशारो करेओ बाब समझी गयो एने खिस्सामा हात नाक्यो सफर्जन खरीदी शकाई एटला पैसा तो निकड़िया एने बे मोटा सफर्जन खरीदीने दिक्रीने पकड़वा आप्या जे थी एट पैसा चुकवी शके सफर्जन खास्सा मोटा हता बाब दिक्री बन्ने आराम थी पेट भरीने खाई शके हैम हता दिक्रिये पोताना नानकडा हात मांड मांड ए सफर जन पक्ड़ा हता पैसा चुकवी ने बाप दिक्री तरफ फरयो आने बोलियो बेटा मने एक सफर जन आपिश कहीं पन जवाब आपयावीना दिक्रिये एक हात मा रहला सफर जन ने एक बट कु भर्यो बाप काई समझे के बोले ए पहला ज दिक्री ए बिजा सफर जन्ने पन इटलू जडब थी बटकु भरीली दू बाप ने नवाई लागी साथे आघाद पन लागयो दिक्री ना वर्तन थी एने पोते करेला एना उचेर अंगेज शंका जती हती नक्की करेला उचेर माज काई खामी रही गई होवी जुईए नई तर दिक्री आटली स्वार्ती न बने ए वो विचार एने आवी रहो हतो साथे एम पन थतु हतु कि कदाज एनी उमर नानी होवा थी ए वहची ने खावानी भावना नई समझी शक्ती होई थोड़ी वार माज एना मन मा घणा बधा विचारो आवी गया एना मोडा पर थी हास्य गायब थाई गयो एज वकते दिक्रीये जम्णा हात्मानू सफर्जन बाप सामे लंबावता कहिऊ पपा आ सफर्जन तमेलो आ वधारे मीठू चे बाप स्तब्द थाई गयो नानी दिक्रीने स्वार्थी धारी लेवानी उतावड करवा बदल एने मनो मन पस्तावो थवा लागयो अने बुल्यो थेंक्यू बेटा मने मिठू सफर्जन आपवा बदल अने पचिस्वगत बब्ड़ो अने जिन्दगीनो एक मोटो पाड भणावा बदल इटलू कईने एने दिक्रीने तेडिली दी अने वधारे मिठू सफर्जन एने आपी दिधू वाला श्रोतामित्रो तमने नथी लागतू कि कोई पण वेक्ती के परिस्तितीने मुलवता पहला कि एमना विशे त्वरीत अभीप्राई बांधी लेता पहला दरेके थोडू खामवू जोईये एवू करवामा खोट काई नती जती परन्तु क्यारेक पेट भरीने पस्तावो करवामा थी बची जरूर जवाई शे आभार